तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही है कि China किस तरीके से दूसरे देशों के हथियारों के टेक्नोलॉजी को चुरा के अपने हथियारों का डेवलपमेंट कर रहा है। ऐसे में अब यह भी खुलासा हुआ है कि China द्वारा किस तरीके से और एक वेस्टर्न कंट्री के हथियार को Copy कर लिया गया। दोस्तों, ये असल में Sweden के द्वारा निर्माण किया हुआ submarine A26 है और हाल ही में China के द्वारा जब अपने नया डिजाइन किया हुआ submarine के एक चौदह सेकेंड के वीडियो को पब्लिक किया गया तो ये वीडियो ही काफी था जानने के लिए कि किस तरीके से China ने Sweden के इस बेहतरीन submarine का Copy किया। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे China के द्वारा Sweden के submarine का Copy किया गया और China का ये कौन सा submarine है जो हाल ही में China बनाने का दावा कर रहा है। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में China के social media में China के द्वारा नया बनाया हुआ submarine के रूप में एक नया submarine के वीडियो को वायरल किया गया, जो वीडियो सिर्फ चौदह सेकेंड का था, लेकिन ये चौदह सेकेंड ही काफी है ये जानने के लिए कि China द्वारा इस submarine को निर्माण करने के लिए कौन से देश का टेक्नोलॉजी चुराया गया। वैसे तो ये वीडियो China के Tiktok में ही शेयर किया गया है, लेकिन अब इसे लेके China के media में भी चर्चा हो रहा है। फिलहाल वीडियो के बारे में ज्यादा कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन Chinese media में क्लेम किया जा रहा है कि ये संभावित China के टाइप 039 क्लास के नया submarine type 039C हो सकता है। पर submarine के conning tower के डिजाइन को देखते हुए ये साफ पता चल रहा है कि China के द्वारा इस submarine को बनाने के लिए Sweden के महत्वपूर्ण submarine के डिजाइन मतलब साब ग्रुप के द्वारा निर्माण किया हुआ A26 के डिजाइन को चुराया गया है। China के media में इस 14 सेकंड के वीडियो को लेके ये भी चर्चा हो रहा है कि संभावित इस वीडियो को Yangtze नदी में ही बनाया गया है और इस वीडियो को लेके टाइप 039 क्लास का दावा इसीलिए भी किया जा रहा है क्योंकि इसके हल का डिजाइन काफी हद तक टाइप 039 के साथ मैच करता है, पर इसका conning tower के डिजाइन कतई टाइप 039 के साथ नहीं मैच कर रहा है और इसीलिए इसे एक नए वेरिएंट के रूप में भी देखा जा रहा है। दोस्तों, submarine का डिजाइन Chinese traditional submarine डिजाइनों से काफी अलग है, खास करके इसका जो conning tower है इसका डिजाइन काफी यूनिक है और ये आकार में भी छोटा और हाइट में भी काफी कम है, जबकि इसके हल के साथ इसे कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि China के द्वारा इस तरीके के छोटे आकार के conning tower के साथ सबमरीनों का डिजाइन नहीं किया जाता है। इवन submarine के conning tower भी एंगुलर शेप में डिजाइन किया हुआ है, मतलब एक तरीके से इसे China के द्वारा स्टेल्थ बनाने का भी प्रयास किया गया है। और दोस्तों, ये हूबहू A26 submarine के साथ मैच करता है, जबकि वीडियो में conning tower के अलावा submarine के बाकी हिस्सों को देखना काफी मुश्किल था क्योंकि उस समय पास में एक tugboat भी था, जबकि मिलिट्री एक्सपर्टों के द्वारा ये 14 सेकंड के वीडियो को एनालाइज करते हुए ये कंक्लूजन दिया गया है कि ये काफी हद तक Chinese design के साथ साथ Sweden के डिजाइन को इंक्लूड करके ही बनाया गया है। दोस्तों, इस नए submarine के conning tower के जो डिजाइन है उसे यूनिक इसीलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि ये एक वाटर ड्रॉप के शेप के रूप में है और एंगुलर डिजाइन के साथ साथ ये submarine के पिछले हिस्से के तरफ है, जो बेसिकली सबमरीन के स्टेल्थ फीचर को तो बढ़ाता ही है, लेकिन साथ में सबमरीन को कम से कम पावर यूटिलाइज करके तेज गति से ट्रैवल करने का भी मदद करता है। पर इस तरीके के डिजाइन को करने के लिए सबमरीन को डिजाइन फेज में ही कई तरीके के टेस्ट से गुजरना पड़ता है, खास करके विंड टेस्ट और वाटर फ्लो टेस्ट के द्वारा, ताकि इसके डिजाइन में फ्लॉज ना हो और ये डिजाइन मेरिट के जगह में डीमेरिट ना बन जाए। जबकि China के टाइप 039C क्लास के सबमरीनों को पहले के डिजाइन के बेस पे ही बनाया गया है बोल के इसके हल में ज्यादा कुछ तब्दीली करने का आवश्यकता नहीं पड़ा और इसके conning tower के डिजाइन के लिए संभावित China के इंटेलिजेंस एजेंसीज के तरफ से महत्वपूर्ण जानकारियों को हासिल किया गया। दोस्तों, Sweden के तरफ से इस डिजाइन को अपने A26 जैसे सबमरीनों में इंप्लीमेंट करने का इरादा बनाया गया है, लेकिन ये भी सही है कि Sweden अब तक इसे अपने सबमरीनों में इंप्लीमेंट नहीं कर पाया है और फिलहाल ये डिजाइन फेज में ही है। Sweden इस तरीके के सबमरीनों को बना के जहाँ पे अपने सबमरीन के बेड़े को मजबूत करना चाहता है तो वहीं पे बड़े मात्रा में ऐसे सबमरीनों को एक्सपोर्ट मार्केट के लिए भी तैयार करना चाहता है और इसके लिए Sweden तैयारी भी कर रहा है। पर China के द्वारा अगर इस डिजाइन का Copy किया गया है तो ये Sweden के लिए भविष्य में एक बड़े इकोनॉमिक घाटा भी हो सकता है, क्योंकि इस तरीके के डिजाइनों को बनाने के लिए जहाँ पे Sweden द्वारा काफी ज्यादा रिसर्च और काफी ज्यादा रिसोर्स का भी इस्तेमाल किया गया, तो वहीं पे China बिना किसी मेहनत के ही Sweden के इस टेक्नोलॉजी को हासिल करते हुए एक्सपोर्ट मार्केट में Sweden के मुकाबले में कम लागत में अपने सबमरीनों को भी उतार सकेगा। दोस्तों, China का ये जो टाइप 039C क्लास के सबमरीन है, ये basically type 039 diesel electric submarine के ही एक लेटेस्ट वर्जन है, जो पहले के टाइप 039A और टाइप 039B क्लास से थोड़ा अलग है। पहले के ये जो दो सबमरीन का डिजाइन है ये ऑलरेडी Chinese नेवी में सक्सेसफुली इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि इन्हीं सबमरीनों को China के द्वारा एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। China और पाकिस्तान के बीच में भी जो सबमरीनों का डील हुआ है उसमें भी टाइप 039B के ही एक्सपोर्ट वर्जन को China के द्वारा पाकिस्तान को दिया जा रहा है, जबकि नया 039C क्लास के सबमरीन के जब कुछ फोटो को रिलीज किया गया था तब भी इसे लेके इंटरनेशनली चर्चा शुरू हुआ था। दोस्तों, अब चलिए हम जानने का कोशिश करते हैं कि Sweden के A26 submarine असल में कितना ताकतवर और कितना घातक है। फिर हम आखिर में टाइप 039 क्लास के एग्जिस्टिंग सबमरीनों के बारे में भी जानेंगे। दोस्तों, Sweden के इस सबमरीन को Blekinge क्लास के सबमरीन भी कहा जाता है। वैसे अगर देखें तो आधुनिक ऐसे सबमरीनों को निर्माण करने का इरादा Sweden के तरफ से 1990 के समय में ही शुरू किया गया था और तब German manufacturer ThyssenKrupp marine system के साथ मिलकर सबमरीनों को बनाने का इरादा बनाया गया था, पर बाद में आवश्यकताओं को देखते हुए इसे कैंसिल किया गया, लेकिन 2015 में फिर से आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए प्रोजेक्ट को रीओपन किया गया। फिलहाल इस सबमरीन के डिजाइन और डेवलपमेंट का काम Sweden के साब एबी ग्रुप के द्वारा किया जा रहा है और संभावित ऐसे दो सबमरीनों को निर्माण भी किया जा रहा है। दोस्तों, टोटल प्रोजेक्ट को अगर देखा जाए तो 2015 में ऐसे दो सबमरीनों को निर्माण करने के लिए 8.2 बिलियन स्वीडिश करेंसी रखा गया था, मतलब एक एक सबमरीन का unit cost 4.1 billion Swedish currency या फिर 433 मिलियन यूएस डॉलर है। दोस्तों, अगर डिजाइन के बेस पे सबमरीन के स्पेसिफिकेशन को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि यह करीब करीब 1900 टन के वजन वाला सबमरीन होने वाला है, जिसका लंबाई 63 मीटर और चौड़ाई करीब करीब 6.5 मीटर के आसपास होगा, जबकि इसका ड्रॉट सिर्फ़ सिक्स मीटर है और इसे डीजल इलेक्ट्रिक इंजन के अलावा एआईपी सिस्टमों के द्वारा भी ऑपरेट किया जा सकता है। रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे सबमरीन कम से कम 45 दिन तक समुद्र में तैनात हो सकता है, जबकि कम से कम एआईपी सिस्टम के सहारे 18 दिन तक पानी के नीचे भी तैनात हो सकता है। सबमरीनों के टेस्टेड डेप्थ मतलब समुद्र के गहराई में जाने का क्षमता करीबन 200 मीटर के आसपास हो सकता है, जबकि इसे ऑपरेट करने के लिए कम से कम 17 और ज़्यादा से ज़्यादा 26 मेंबरों का आवश्यकता होगा। फ़िलहाल इन सबमरीनों को लेके ये भी बताया जा रहा है कि इसमें 533 मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब या फिर 400 मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब लगाया जाएगा, जबकि इसके अलावा टॉर्पेडो ट्यूब के द्वारा सबमरीनों से माइनों को भी लॉन्च किया जा सकता है। इवन टोटल ऐसे 15 या उससे अधिक टॉर्पेडो को इसमें तैनात करने का भी क्षमता होगा, जबकि Sweden की तरफ़ से यह भी जानकारी दिया गया है कि एक्सपोर्ट मार्केट में इन सबमरीनों के एक ऐसे वेरिएंट को भी लॉन्च किया जाएगा जो करीबन 18 वर्टिकल लॉन्चिंग सेल के साथ होगा, जिसके द्वारा टॉमहॉक जैसे मिसाइलों को भी दागा जा सकेगा। जबकि दूसरी तरफ़ अगर China के टाइप 039 क्लास के सबमरीनों को देखा जाए तो ये इससे वज़न में काफ़ी भारी और करीब करीब 3600 टन वज़न के सबमरीन है, जिसका लंबाई भी A26 submarine से अधिक है और करीबन 77.6 मीटर के आसपास है, जबकि इसका चौड़ाई 8.4 मीटर और इसका डेप्थ 6.7 मीटर के आसपास है। और दोस्तों, ये डीजल इलेक्ट्रिक के साथ साथ एक शाफ्ट वाला सबमरीन है, जिसमें एआईपी सिस्टमों को भी आखिर के कुछ वर्जनों में लगाया गया है। इस सबमरीन का यहाँ पे टेस्टेड डेप्थ मतलब गहराई में जाने का क्षमता करीबन 550 मीटर है, पर इसे ऑपरेट करने के लिए A26 से काफ़ी अधिक क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है और करीब करीब 36 मेंबर इस सबमरीन को ऑपरेट कर सकेगा। सबमरीन में हथियार के रूप में छह पाँच मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब है, जिसके द्वारा टॉर्पेडो के अलावा एंटीशिप मिसाइलों को भी दागा जा सकता है। दोस्तों 2006 से ही China के द्वारा इस तरीके के सबमरीनों के निर्माण शुरू किया गया है और China अब तक ऐसा करीबन सत्रह सबमरीनों का निर्माण कर चुका है। इवन इन्हीं सबमरीनों को ही China के एस ट्वेंटी सबमरीन कहा जाता है, जो बेसिकली एक्सपोर्ट मार्केट के लिए ही China द्वारा तैयार किया गया है। मतलब दोस्तों, अगर टाइप 039 और A26 सबमरीनों के बेसिक को देखा जाए तो इसके आकार और वज़न में काफ़ी अंतर तो हो सकता है, लेकिन हाल ही के जो टाइप 039C को दुनिया के सामने लाया गया है, इसके डिज़ाइन में काफ़ी ज़्यादा सिमिलरिटीज है और बेसिकली China अपने पुराने सबमरीनों के ड्रॉबैक्स को ही दूर करने के लिए वेस्टर्न कंट्रियों के सबमरीनों के कुछ टेक्नोलॉजियों को इंटेलिजेंस एजेंसीज के द्वारा हासिल किया होगा, ताकि China के सबमरीनों में जो खामियाँ हैं उसे भी पूरा किया जा सके और एक बेहतरीन सबमरीन को खाली निर्माण नहीं बल्कि सस्ते दामों में निर्माण किया जा सके, जो दूसरे देशों के एक्सपोर्ट मार्केट के ऊपर भी दबदबा बना सके और साथ में दूसरे देशों के टेक्नोलॉजी नहीं बल्कि इकोनॉमी को भी तबाह कर सके। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले।
Subscribe Global Conflict and press the bell icon for future updates.
जय हिंद।